नमस्ते दियो वीवर्स तो आज के इस वीडियो का हमारा जो टापिक है वो है बैलस्टी गैलविनो मेटर पार्ट 3 इसके पहले हम लोगोंने दो पार्ट देखा था जहां पर हम लोग बैलस्टी गैलविनोमेटर से रिलेटेड उसका construction उसका theory ठीक है और कुछ tombs देखे थे बैलस्टी गैलविनोमेटर से रिलेटेड तो इस वीडियो का हमारा जो topic है उसे हम लोग आगे देखेंगे बट यहा याद होगा कि हम लोग ने एक relation obtained क्या था q is equal to c by nba t by 2pi थीटा नोट हम लोगोंने ये एक relation obtained क्या था बैलस्टी गैलविनोमेटर में जो q और थीटा नोट के बीच था थीटा नोट maximum deflection था आपको याद होगा अब यह जो relation हम लोग obtain किये थे relation किस बेसिस पर आप्टेड कि थे हैंना मतलब उसका क्या अजब्शन था हमारा सबसे पहला अजब्शन यह था कि भाईया यहां पर जो डैंपिंग है ठीक है मतलब जो हम लोग बैलस्टी गैलविनोमेटर लिए थे वहां पर जो कॉयल था उस कॉयल पर जो डैंपिंग था वो मतलब negligible कि हम लोगोंने य हम लोग अजिम किया था दैंपिंग fully absent है हम लोग नह simplemente किय था दूसरा जो काल को तुछ करने में हम लोग कानेटिक एनर्जी फुल ली यूज़ नहीं हो रहा था तो यहां पर दू अजर्प्शन हम लोग किये थे, ठीक है, तो सबसे पहला यह जो अजर्प्शन है कि डैम्पिंग एप्जेंट होता है, यह ट्रू नहीं है, ठीक है, अब देखें, आपको पता है कि हमारा यह, मान लीजे, यह नौर्थ पोल हो गया, यह हम लोग का साउथ यह लोग करेगा, तो होगा क्या, जो एर का विसकोसेज फोर्ज है, वो इस क्वायल पर एक्ट करेगा, जिसके कारण इसका जो ऑसलेशन होगा, वो डैम्प्ट हो जाएगा, मतलब उसका उसलेशन पर कुछ फर्क पड़ेगा, जिससे उसका एम्प्लीटूट डिक्रीज हो एक्ट्रो मागनेटिक फोर्स, या फिर ऐसा कहा है ऐलक्ट्रो मागनेटिक डैम्पिंग, एक्चुली आपको पता है, हम लोग फिशले वीडियो में देख चुके हैं ऐसा कि कॉपर वायर का जो क्वायल होता है, एक नन कंडक्टिंग फ्रेम पर वुंड करते हैं, फ्रेम Unconducting होता है लेकिन फिर भी वहाँ पर कुछ न कुछ चार जो है इंड्यूस हो जाता है ठीक है जिसके कारण होता क्या है कि Electromagnetic Damping भी इस कोईल पर Act करता है वो Act कैसे करता है एक्चोली वहाँ पर कुछ अपोजिट चार्ज इंड्यूस होता है जिस भी डिरेक्शन में हमारा कोईल ऑसलेट करने का कोशिज करता है उसके अपोजिट डिरेक्शन से वो उसको अपोज करने का कोशिज करता है ठीक है तो मतलब overall हम लोग को मतलब क्या पता चल रहा है कि एक तो Viscosity Act करता है ठीक है और दूसरा क्या Act करता है Electromagnetic Damping Act करता है तो हम लोगों का यह जो assumption था कि भाई जो Damping है वो fully absent है वो गलत हो गया हैना वो गलत था Actually मैं दो तरह का Damping यहाँ पर Act कर रहा है तो यह जो relation हम लोग obtain किये थे Part 1 में यह relation में थोड़ा सा Error आ गया हना यह relation में थोड़ा सा Error आ गया तो आज हम लोग इसी Error को इस वीडियो में discuss करेंगे तो आज का हमारा जो topic है वो क्या है उस topic को यहाँ पर लिख लेते हैं वो topic है correction correction of damping ठीक है Damping का correction करेंगे इस वीडियो में हम लोग ठीक है मतलब है कि पिछले वीडियो में जो हम लोगोंने mistake किया इस relation को obtain करने में हम लोगोंने ऐसा assume कर लिया कि Damping absent होता है वो गलत था consequence बस इतना होगा कि अगर यह हमारा suspension यह हमारा coil है ठीक है तो coil जो पहले maximum deflection है उसका जो दे रहा था कम आएगा तो चलिए ठीटा नोट का value calculate करते हैं अब यहां पर देखिए हम लोगों ने यहां पर सब जो ठीक करके रखा है हम लोगोंने क्या लिया है कि लेट ठीटा वन ठीटा टू ठीटा त्री एंड सो ओन इसी विदा continuously decreasing successive amplitudes observe at the end of the first, second, third swings of the coil ठीक है चलिए यह हमारा coil हो गया है यह हमारा suspension हो गया अब coil कुछ ऐसे ऐसे swing करेगा महाँ पर कुछ ऐसे ऐसे swing करेगा क्याना तो हर एक स्विंग पर first swing, second swing, third swing, fourth swing पर जो amplitude observe हो रहा था वह amplitude continuously decreasing amplitude होगा कैसा amplitude कुछ ऐसा कुछ सबसे पहले increasing हो रहा है फिर थोड़ा सा decrease, फिर दिक्रीज, फिर धिर जाकर के वह amplitude zero हो जाता है ठीक है तो वही amplitude की यहाँ पर बात हो रही है ठीक है जिसको theta 1, theta 2, theta 3 के form में लिया गया है ठीक है deflection जिसे हम लोग deflection का नाम भी दे सकते है amplitude को ठीक है यहाँ पर amplitude मतलब क्या जो maximum deflection होगा coil का ठीक है अब यहाँ पर हमने लिखा है कि theta 1, theta 3, theta 5 are on one side of the rest position of the coil while theta 2, theta 4 are on the other side देखे अब यह हमारा coil है अब यह coil कुछ ऐसे rotate करता है कुछ ऐसे rotate करता है तो इसका दो side है एक side में अगर angle theta 1 है तो दूसरे side में angle theta 2 होगा ठीक है इस side अगर angle theta 3 है तो इस side क्या होगा angle theta 4 होगा क्लेटी सहंगना रहा है उसी तरीके से यहाँ पर हम लोग उसको consider कि theta 1, theta 3, theta 5 are on one side of the rest position of the coil while theta 2, theta 4 are on the other side of the coil ठीक है अब देखें experimentally ऐसा पता किया गया है अगर theta 1 इदर form होता है और theta 2 इदर form होता है ठीक है उसी तरीके से theta 3 अगर इदर form होता है theta 4 इदर form होता है तो जो ratio होता है theta 1 by theta 2, theta 2 by theta 3, theta 3 by theta 4 and so on यह ratio constant होता है जिस constant value का नाम हम लोग d देते हैं ठीक है यहाँ पर देखें since it is found that the ratio of one value to the next is always a constant this is theta 1 by theta 2 is equal to theta 2 by theta 3 is equal to theta 3 by theta 4 is equal to d ठीक है और यह जो d है इस d को कहते हैं decrement per half vibration हर एक half vibration पर जो decrement होता है उसे हम लोग d से represent कर रहा है अब यह तो बात हुआ कि वड़ी per half vibration कितना decrement हो रहा है तो per full vibration कितना decrement होगा full vibration की अगर बात की जाए तो देखें लेकिन उससे पहले थोड़ा सा एक point हम लोगों को यहाँ पर समझना होगा हम लोग यहाँ पर क्या कर रहे है कि जो decrement था D ठीक है उसका logarithm ले रहे हैं आपर तो log E D is equal to lambda जहाँ पर यह जो lambda है यह logarithmic decrement को represent करता है where lambda is logarithmic decrement now D is equal to E power lambda यह हमारा जो है एक relation होता है log E D is equal to lambda या फिर यहाँ पर कोई quick constant आप ले जाकते हैं D के जगा पर भी और lambda के जगा पर भी ठीक है ठीक है जो equal होगा कि से theta 1 by theta 2 is into theta 2 by theta 3 अगर theta 2 theta 2 cancel कर दे तो हमें यही मिलेगा अब देखिए theta 1 by theta 2 का value D होता है और theta 2 by theta 3 का value D होता है तो क्या होगा D square D का value हमारे पास क्या है E power lambda तो हमारे पास क्या होगा E power 2 lambda उसी तरीके से अगर आप decrement हना per quarter निकालिएगा per quarter अगर आप decrement per quarter मतलो 1 fourth vibration के लिए जो decrement होगा वो कितना होगा decrement per quarter vibration लिखलीजे decrement per quarter vibration is E power lambda by 2 यह होता है decrement for quarter vibration एक quarter मतलो 1 fourth vibration के लिए जो decrement होता है वो होता है E power lambda by 2 का ठीक है तो अब बात यह आता है कि यहाँ पर जो theta naught है हमें actually value इसका calculate करना है क्योंकि theta naught जो है यह यहाँ पर कम होगा तो इसी का value हमें find out करना है तो theta naught का true value find out करने के लिए हमें क्या करना होगा फर्स्ट वाइब्रेशन को observe करना होगा और यह फर्स्ट वाइब्रेशन कब observe होगा जब one-fourth vibration complete हो जाएगा तब हम फर्स्ट वाइब्रेशन को तब हम लोग जो है फर्स्ट वाइब्रेशन अब्जर्ब कर पाए यहाँ पर लिख लिजिए कि for calculating for calculating theta naught the first throw the first throw is observed is observed after the coil after the coil completes after the coil completes one-fourth vibration ठीक है one-fourth vibration जब वो complete कर लेगा तो हम लोग फर्स्ट वाइब्रेशन को observe करेंगे और युकि फर्स्ट वाइब्रेशन अब्सर्ब करना ज़रूरी है तो कि one-fourth vibration जो है यह equal होता है theta naught by theta 1 से ठीक है अब हमें पता है one-fourth vibration के लिए जो decrement होता है वो केतना होता है e पे पावर lambda by 2 तो इसे आप e पे पावर lambda by 2 से equal कर लिजे ठीक है कर सकते है theta 1 bracket 1 plus lambda by 2 plus lambda by 2 square by 2 factorial and so on कुछ इस तरीके से होता है अब यहां पर अगर आप देखेंगे कि जो lambda है यह एक्चुली में क्या है logarithmic decrement इसका जो value होता है वो बहुत small होता है जिसके करण हम लोग क्या करते है कि जो लैमडा का हाईयर पावर्स है है ना हाईयर हाईयर पावर्स of lambda is neglected ठीक है क्योंकि यह वो बहुत small है इसलिए lambda का जो हाईयर पावर्स होगा उसको हम लोग क्या करते है उसको लोग neglect कर देते है तो lambda का जब हाईयर पावर्स neglect कर देंगे तो theta naught का जो value हम लोग को मिलेगा वो होगा theta 1 bracket 1 plus lambda by 2 अब आप क्या करें यह जो theta naught है इस theta naught का value को क्या करना है यहाँ पर इसमें substitute करते हैं तो हमें क्या मिलेगा देखिए q का value क्या है मारे पास q is equal to c by nba t by 2 pi theta naught यहाँ पर substitute करके देखिए theta naught का value तो क्या होगा q is equal to c by nba t by 2 pi bracket 1 plus lambda by 2 theta 1 ठीक है तो यह actual में relation मिल रहा है हमें जो ठो होता है ठीक है जो deflection होता है क्वाइल का जब charge q पास करता है तो जो actual relation होता है यह होता है जिसमें हम लोग damping को भी include कर रहा है जो यह relation हम लोग को मिल रहा था यह relation कब मिल रहा था जब damping absent था बट जब damping included होगा तो जो relation हमें मिलेगा वो क्या होगा यह ठीक है तो यह जो वीडियो था इस वीडियो में हम लोग correction of damping को discuss कर रहे थे और यह ballistic galvinometer का हमारा part 3 है इसके बाद एक और part आएगा जहां पर हम लोग यह देखेंगे कि जो moving coil galvinometer है वो ballistic कब होता और deadbit deadbit कब होता है ठीक है फिर हम लोग यह भी condition देखेंगे कि deadbit galvinometer ballistic galvinometer कब कहलाता है तो आशा है आपको यह topic था हमारा correction of damping camping यह समझ में आया होगा और अगर आपको कहीं पर कुछ भी डाउट है तो प्लीज कमेंट केजिए थाकि हम लोग आपका डाउट को clear कर सकें और अगर आपको PDF notes चाहिए ballistic galvinometer का तो नीचे description में link दिया हुआ है link पर जाएए और वहां से आप notes को download कर सकते हैं चलिए आपसे अगले वीडियो में मिलेंगे